हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल राजस्थान जीके के अंदर। तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि पटवारी भर्ती परीक्षा है वो कैंसिल हो गई थी। तो क्यों कैंसिल हुई, कुछ मुख्य कारण यहाँ पे निकल के आ रहे हैं, उन्हीं की हम बात करने वाले हैं। पहले हम बात कर लेते हैं जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है, उन्होंने 29 दिसंबर को एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया और पटवारी की जो एग्ज़ाम है वो 10 जनवरी से शुरू होने वाली थी और 10 जनवरी से 17 जनवरी, 24 जनवरी, तीन दिन यहाँ पे पटवारी के जो एग्ज़ाम है वो होने वाले थे। लेकिन जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है उन्होंने ये एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए और अब उन्होंने कहा है कि कुछ प्रशासनिक कारणों से यह परीक्षा हम पोस्टपोन कर रहे हैं, स्थगित कर रहे हैं और नई तिथि है वो हम जल्द ही घोषित कर देंगे। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। दूसरी बात हम बता देते हैं कि ये पटवारी की जो कुल वैकेंसी थी वो थी चार हज़ार चार सौ इक्कीस वैकेंसीज। दूसरा हम बता देते हैं कि उस दिन है वो सिविल परीक्षा का जो एग्ज़ाम था वो भी कैंसिल हुआ, क्योंकि पेपर लीक हो गया था इसलिए उसको भी कैंसिल कर दिया गया। अब प्रशासनिक कारण क्या है उनकी बात कर लेते हैं हम, क्योंकि पटवारी की जो एग्ज़ाम है वो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर से तीन दिन होने वाली थी, दस और सत्रह और चौबीस जनवरी को। अब देखते हैं दो मुख्य कारण थे, क्या-क्या कारण थे वो बता देता हूँ। पहला तो ये था कि जो पटवारी की जो तीन दिन एग्ज़ाम होने वाली थी, यानी कि छः पारियों में एग्ज़ाम होने वाली थी, तो परीक्षा का जो प्रश्न पत्र वो सेम नहीं आने वाला था, किसी को हार्ड किसी को इजी आने वाला था। तो अभ्यर्थियों के द्वारा लगातार नॉर्मलाइजेशन की मांग बढ़ती ही जा रही थी, जिस वजह से कहीं ना कहीं जो राजस्थान कर्मचारी आयोग है, कर्मचारी बोर्ड आयोग ये सोचता है कि एग्ज़ाम एक ही दिन होना नहीं चाहिए, जिससे क्या है कि वैकेंसी है वो हाई को, ये जो वैकेंसी हाई कोर्ट में ना जाए और वहाँ पे ना अटके। दूसरा जो कारण था वो था एनटीपीसी का एग्ज़ाम और पटवारी का एग्ज़ाम एक ही दिन होना। काफ़ी अभ्यर्थियों की जो पटवारी की एग्ज़ाम और एनटीपीसी रेलवे की एग्ज़ाम जो अभी चल रही है वो एक ही दिन थी, तो वो या तो एनटीपीसी रेलवे की एग्ज़ाम दे सकते थे या फिर वो पटवारी की एग्ज़ाम दे सकते थे। तो इस वजह से भी जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है उसने एग्ज़ाम को स्थगित करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। दूसरा हम बता देते हैं कि अगली जो डेट है वो कब आएगी और किसका सेंटर कहाँ कहाँ पे आएगा। ये वीडियो देखने के लिए आप अगला वीडियो हमारा देख लीजिए और जल्द ही वो वीडियो आएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।